बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। School based assessment 2024 class 8 zone सा है, इसका इंग्लिश के जोन से गेस पेपर है उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसकी Objective जोन सी है उसको डिस्कस कर लिया था, उसकी वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इस वीडियो में जोन सा है ये Subjective जोन सा है वो डिस्कस करेंगे, Subjective पार्ट। सबसे पहले जोन सा है क्वेश्चन नंबर 1 जोन सा है वो है write a paragraph of 10 sentences on how to use your pocket money effectively. कि एक पैराग्राफ लिखना है जिसका टॉपिक ये होगा how to use your pocket money effectively. इस पैराग्राफ को लिखना है कि इसके ध्यान रखते हुए use correct grammar, punctuation and spelling. आपने इनका ध्यान रखते हुए एक पैराग्राफ लिखना है और ये पेपर जो है 52 मार्क्स का होगा, 48 मार्क्स की आपकी Objective थी। इसका आंसर जो से अगर आपने किया तो आप वहाँ से कर सकते हैं, अगर नहीं तो इसका आंसर भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखा दूंगा। अब इससे नेक्स्ट है ये question number 2, your teacher called your parents for a parent teacher meeting. कि आपकी टीचर जो सी है आपके पेरेंट्स को, आपके वालिदैन को पेरेंट टीचर मीटिंग के लिए बुलाते हैं। Write a dialogue between your father, mother and the teacher. कि आपने एक डायलॉग लिखना है, एक समझ ले पैराग्राफ लिखना है उनका आपस में जो बातचीत हुई है उससे रिलेटेड आपके फादर, मदर, अम्मी अब्बू के और टीचर के साथ। Use correct grammar, punctuation and spelling. इसका आंसर जो है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखा दूंगा, अगर आपके पास है तो आप वहाँ से कर सकते हैं। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3 कि ये जो सा स्टैंजा दिया हुआ है इसको आपने अपने वर्ड्स में लिखना है correct grammar, punctuation and spelling के लिहाज से। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका question number 4, read the paragraph given below के जो से नीचे ये पैराग्राफ दिया हुआ है इसको रीड करना है और क्रिएट अ टाइटल, फिर इसका जो सा टाइटल बन रहा है ना जिस मौजू पे है वो इसका टाइटल लिखना है और इसको accurately summarise 1/3 of the given text. फिर ये जो सा सारा टेक्स्ट दिया हुआ है यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको इसके तीसरे हिस्से में समराइज़ करना है। इसका आंसर अगर आपके पास है तो आप वहाँ से कर सकते हैं, तो आपको मैं इसी वीडियो में दिखा दूंगा। अब इससे नेक्स्ट है question number 5, read the following paragraph carefully and answer the question given below. कि ये जो से पैराग्राफ दिया हुआ है इसको आपने ध्यान से पढ़ना है और नीचे क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 5 तक ये 5 क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनके आंसर करने हैं। अब इनके आंसर जो से है वो देख लें। ये जो सा फर्स्ट वाला क्वेश्चन था उसका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट था इसका सेकंड वाला क्वेश्चन, इसका आंसर जो है वो यहाँ से स्टार्ट होगा फादर से लेकर ये सारा इसका आंसर है अल्लाह हाफिज़ यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट था इसका क्वेश्चन नंबर 3, उसका जो सा आंसर वो यहाँ से स्टार्ट होगा ओ अल्लाह से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका क्वेश्चन नंबर 4, इसका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका लास्ट वाला क्वेश्चन नंबर 5 जो से थे 5 पार्ट थे जिनके उसने आंसर करने थे, तो इनका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये है क्वेश्चन नंबर 1, ये है क्वेश्चन नंबर 2, ये है क्वेश्चन नंबर 3, ये है 4 वाला और ये 5 वाले का आंसर दिया हुआ है।
अब ये है गेस पेपर का पार्ट नंबर टू। सबसे पहले इसकी जो सी Subjective पार्ट का क्वेश्चन नंबर वन है, write a paragraph for ten sentence on how to use your pocket money effectively. ये पहले भी क्वेश्चन आया था। अब इससे नेक्स्ट है question number two, Ahmed hobby is gardening. He has different flower plants in his garden. One day he comes a pick a flower from his garden. Write a dialogue between Ahmed and the flower. इसमें आपने डायलॉग लिखना है correct grammar, punctuation and spelling के लिहाज से। अगर आपके पास इसका आंसर आता हो वहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो इसी वीडियो में आपको मैं दिखा दूंगा। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री कि ये स्टैंजा दिया हुआ है, इसको आपने अपने वर्ड्स में लिखना है। अब इससे नेक्स्ट है ये क्वेश्चन नंबर फोर कि ये एक पैराग्राफ दिया हुआ है, इसका आपने टाइटल लिखना है जो कि तीन मार्क्स का है और इसको इसके तीसरे हिस्से में समराइज़ करना है, ये सेवन मार्क्स का है। अब इससे नेक्स्ट है लास्ट पे इसका क्वेश्चन नंबर फाइव के ये पैराग्राफ जो है इसको रीड करें और नीचे ये पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनके आंसर करने हैं। अब इनके आंसर जो से है वो देख लें। जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन था उसका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट है इसका जो सा सेकंड वाला आंसर ये है क्वेश्चन है और उसका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक, गॉड ब्लेस यू। अब इससे नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर थ्री जिसका आंसर आएगा ये तीन लाइन है यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका जो क्वेश्चन नंबर फोर है, इसका आंसर आएगा ये टाइटल लिखा हुआ है, नीचे इसको समरी लिखी हुई है, यहाँ तक आएगा इसका आंसर यहाँ से लेकर। अब इससे नेक्स्ट है लास्ट में क्वेश्चन नंबर फाइव, जो उनसे फाइव क्वेश्चन थे उनके आंसर यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका गेस पेपर का पार्ट नंबर थ्री। सबसे पहले जो उनसे इसका क्वेश्चन नंबर वन है कि write a paragraph of ten sentence on my last day in class eight, कि Class में एट में आखिरी दिन इस पर आपने दस सेंटेंस का एक पैराग्राफ लिखना है। इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू कि ये इस टॉपिक के लिहाज से आपने डायलॉग लिखना है, use correct grammar, punctuation and spelling marks. अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री कि ये जो स्टेंजा दिया हुआ है इसको आपने अपने वर्ड्स में लिखना है। इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर कि नीचे जो सा पैराग्राफ लिखा हुआ है इसको आपने रीड करना है और इसका जो सा टाइटल है वो बताना है और इसको इसके तीसरे हिस्से में समराइज़ करना है। और लास्ट में है ये है क्वेश्चन नंबर फाइव कि ये पैराग्राफ दिया हुआ है, इससे रिलेटेड फाइव क्वेश्चन दिए हुए हैं A B C D E, इनके आपने आंसर करने हैं। अब इनके आंसर जो से है वो आप देख लें। जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है उसका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका क्वेश्चन नंबर टू जिसका आंसर आएगा बाईसाइकिल यहाँ से लेकर यहाँ तक मच तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका क्वेश्चन नंबर थ्री जिसका आंसर आएगा द रिचनेस से लेकर हिज ग्रेट ब्लेसिंग्स यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर जिसका आंसर आएगा ये सैम्पल आंसर यहाँ से लेकर यहाँ तक। और लास्ट में दिया हुआ है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव जिसका आंसर आएगा A B C D E, ये फाइव क्वेश्चन के आंसर है यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसके गेस पेपर का part number four. Question number one है write a paragraph of ten sentence on sharing home chores correct grammar, punctuation and spelling marks. क्या आपने एक पैराग्राफ लिखना है। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका क्वेश्चन नंबर टू कि ये टाइटल दिया हुआ है, इस टॉपिक पे लिहाज से आपने एक जो सा डायलॉग लिखना है और जो टॉपिक है वो है the car and the bicycle discussing their features. अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री कि ये जो स्टेंजा दिया हुआ है इसको आपने अपने वर्ड्स में लिखना है। अब आगे है क्वेश्चन नंबर फोर के ये जो पैराग्राफ है इसको रीड करें और फिर इसका टाइटल लिखना है और इसको इसकी तीसरे में से हमें समराइज़ करना है। अब लास्ट में यह है क्वेश्चन नंबर फाइव, इस पैराग्राफ को रीड करना है और इससे रिलेटेड ये फाइव क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनके आंसर करने हैं। अब इनके आंसर जो से है वो देख लेते हैं। जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है इसका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा इसका क्वेश्चन नंबर टू, जिसका आंसर आएगा यहाँ से बाईसाइकिल से लेकर यहाँ तक आएगा मच तक। अब इससे नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसका आंसर आएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, इसका आंसर आएगा रेन वाटर से लेकर रेन वाटर हार्वेस्टिंग। अब इससे नेक्स्ट आ जाएगा लास्ट में क्वेश्चन नंबर फाइव, इसके फाइव पार्ट्स दिए हुए थे, उनके आंसर आएंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये थे गेस पेपर class 8 के इंग्लिश के लिहाज से सब्जेक्टिव पार्ट। इसकी Objective जो सी है उसकी वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अल्लाह हाफिज़।